हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. Thumbnail देख के तो समझ ही गए होंगे कि मैं आज क्या बताना चाह रही हूँ। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके मन में ये सवाल उठता ही उठता है कि हम लोग कैसे जान सकते हैं कि आपके शरीर से जो निकला हुआ मैच्योर एग है, जो कि परफेक्ट उसकी एक साइज़ होती है, वो मैच्योर होकर जब रिलीज़ होता है आपकी ओवरी से, जो कि थर्टीन या फोर्टीन डेज़ आपको पता है कि होता है। अगर मैं नॉर्मल मेंस्ट्रुएशन की बात करूं जो कि अट्ठाईस से तीस दिन की चलती है, लेकिन मेंस्ट्रुएशन अगर जैसे जैसे वेरी करेगा, मे बी अगर डेज़ ज़्यादा होंगे या कम होंगे, उस हिसाब से आपका ओव्यूलेशन भी बदल जाएगा। ओव्यूलेशन कैसे ट्रैक करना है, क्या करना है, उसके ऊपर सेपरेटली मैंने वीडियोस बनाए हैं, तो जाके देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा कि किस दिन आपके शरीर से मैच्योर एग रिलीज़ हो रहा है और उस एग का कैसे पता करेंगे कि उसका X chromosome के साथ फर्टिलाइजेशन हुआ है या Y chromosome के साथ हुआ है। तो इसके ऊपर सिर्फ एक जवाब ये देना चाहती हूँ कि बहुत सारी लेडीज़ हैं जो कि लगातार जिनकी लड़कियाँ लड़कियाँ ही हो रही हैं, तो ऐसे भी तबके के लोग हमारे समाज में हैं जो डॉक्टर के पास उनको दिखाने के लिए लेके जाते हैं कि भाई इनका चेकअप कर दीजिए, इनको क्यों इतनी ज़्यादा लड़कियां हो रही हैं, इनके वजह से ही लड़कियां हो रही हैं। कई बार तो ऐसी भी नौबत देखने के लिए गांव देहातों में मिलती है कि अपने बेटे की दूसरी शादी कराना है क्योंकि इससे Baby Boy पैदा नहीं हो रहा है। तो ये सारे भी सिनेरियो चलते हैं। तो कैसे पता करेंगे कि X chromosome के साथ फर्टिलाइजेशन हुआ कि वाई? तो इसका सीधा सीधा जो आंसर ये देना चाहती हूँ कि इसका महिला से कोई कनेक्शन नहीं है। उनके पास तो एक्स X chromosome है, जो वेरिएशन आती है वो हस्बैंड से आती है, क्योंकि उनके पास X भी है और Y भी है। जो भी ट्रांसफ़र होगा, X ट्रांसफ़र होगा तो बेटी होगी, Y ट्रांसफ़र होगा तो बेटा होगा। अब लोगों के मन में ये क्यूरोसिटी, कैसे पता करेंगे, कैसे पता करेंगे। अरे भाई ठीक है, जिम्मेदार अगर मेल को भी ठहराया जाता है कि चलो उनके वजह से हो रहा है, तो क्या उनको भी पता है क्या कि उनकी तरफ से कौन सी चीज़ें ट्रांसफ़र हुई, X हुआ या Y हुआ? तो लिटरली मायने में अगर मैं बात करूँ सीधे सीधे तौर पे, तो हस्बैंड और वाइफ दोनों ही इरिस्पॉन्सिबल हैं। उनको नहीं पता होता है कि कौन सा X फर्टिलाइज कब करेगा, Y कब करेगा, कौन सा पास ऑन हुआ, उनको बिल्कुल भी नहीं पता। ये कंप्लीट जो प्लानिंग है वो गॉड के ऊपर छोड़ देनी चाहिए, वही डिसाइड करता है कि आपको क्या देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, और जो भी देगा बहुत अच्छा होगा, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। तो मेरा इस वीडियो बनाने का ये मकसद है कि आपके तक कुछ अवेयरनेस फैले कि हाँ, बेटा या बेटी दोनों समान है। मेरा चैनल और मैं खुद इस बात के लिए बिल्कुल भी खारिज करती हूँ, बिल्कुल प्रमोट नहीं कर रही हूँ। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन करना बहुत ही बहुत ही ज़्यादा गलत बात है, और इनफैक्ट इसका सिलेक्शन करना, इसकी जांच करना ये इंडिया में इलीगल है। लेकिन बस आप नटसेल में ये जान लीजिए कि किसी को भी नहीं पता होता है, ना वाइफ को पता होता है ना हस्बैंड को पता होता है। बस जो प्लानिंग होती है वो गॉड के द्वारा होती है, आपको क्या मिलने वाला है।
जो बेहतर आप डिज़र्व करते हैं, जो अपने लाइफ के साथ आप जो बेहतर आपको मिलना चाहिए वही मिलता है। और दोनों ही आपके संतान हैं, दोनों को अच्छे से प्यार से रखिए, परवरिश अच्छी से करिए, अच्छे से अच्छी शिक्षा दीजिए। बस इससे ज़्यादा क्या बोलूँगी, मुझे लगता है ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियोस पसंद आ रहे हैं, चैनल अच्छा लग रहा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ आप मेरे दूसरे चैनल को भी जाइए जिसका नाम है twins my world care, वहाँ पर भी मेरे वीडियोस देखिए, आपको काफ़ी हेल्पफुल मिलेंगे। और साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना मत भूलिए। Thank you so much for watching twins my world.